हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आप सबका मेरे न्यू ब्लॉग पे। और ब्लॉग की शुरुआत मैं कर रही हूँ शाम के चार बजे से, दिन है शनिवार। तो मैं यहाँ पे चावल साफ़ कर रही हूँ। ये हमारे घर का ही चावल है, हमारे खेत का चावल है। तो जो खेत से चावल आते हैं डायरेक्ट, वो थोड़े से उनमें कंकड़ पत्थर ज़्यादा हो जाते हैं, तो उनको साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी होता है। वैसे तो मंजू आंटी आती हैं, साफ़ कर देती हैं, लेकिन फिर वो ज़्यादा ज़्यादा इकट्ठे बीस किलो पच्चीस किलो ऐसे साफ़ करती हैं। और होता है ना कि अपना काम जो है अपने लोग जितने अच्छे से करते हैं, वैसे अगर हम दूसरों से करवाते हैं तो वो काम उतने अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है। वो एक बार कर देती हैं, उसके बाद मुझे फिर से थोड़ा थोड़ा मैं अपने हाथ से जब से नहीं कर लेती हूँ तब तक मेरा मन नहीं मानता है। तो मैं यहीं सूप से इसको फटक रही हूँ ताकि जो भी छोटे मोटे कीड़े या वो भूसी वगैरह होती है वो सब निकल जाएं। फिर प्यास लग गई थी, तो अब गर्मियाँ शुरू हो गई हैं तो प्यास भी बहुत जल्दी जल्दी लग रही है। और पानी पीना भी चाहिए, पानी की कमी शरीर में बहुत ज़्यादा दिक्कत कर देती है। तो समय समय पे पानी ज़रूर पिएं, पानी की कमी बिल्कुल भी शरीर में ना होने दें। ये सब पे लागू होता है। इस समय डिहाइड्रेशन की समस्या बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, तो लिक्विड चीज़ों का इस्तेमाल करें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। तो मैं यहाँ पे चावल अब साफ़ कर रही हूँ। तो इकट्ठे में चावल जो है एक हफ्ते दस दिन के लिए ऐसे ही साफ़ करके रख लेती हूँ। तो जब भी टाइम मिलता है इसी तरह से दोपहर में या शाम के टाइम का मैं ऐसे ही यूज करती हूँ। ये सब काम कर लेती हूँ ताकि मुझे हफ्ते दस दिन इन सब की चिंता नहीं रहती है, क्योंकि सुबह बहुत ही जल्दी होती है खाना बनाने की, तो उस टाइम मैं चावल लेके बैठ नहीं सकती। और साफ़ रहता है तो कभी तो जब भी बनाना हो बस धो के डाल देना होता है। तो बस यहाँ पे देखिए पीहू बैठी थी, ये मेरी भतीजी है, आप लोग सोच रहे होंगे कौन है, तो ये आई है कल की। और इसके फूफा जी अभी इसको टेडी बियर लेके आए हैं, तो देखिए दौड़ के भाग गई है लेने के लिए, और उसी लिए ये रुकी भी थी, वरना ये चली जाती। बहुत रो रही थी कि नहीं मैं रुकूंगी नहीं, लेकिन उसको टेडी बियर का लालच था कि नहीं फूफा जी लेके आएंगे। तो देखिए अभी कितनी खुश हो गई है। तो जब से आई है घर में एक अलग ही रौनक लगी हुई है। तो छोटे बच्चे होते हैं तो घर पूरा घर का माहौल ही चेंज हो जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी देखिए कितनी खुश है, यहाँ पे दिखा रही है आप सबको।
हेलो, देखिए मैं पीहू के लिए टेडी बियर लाया हूँ और चॉकलेट भी दिखाओ, चॉकलेट, ये चॉकलेट ये इसीलिए रुकी है, बहुत लालची है ये, और रुकी है कि टेडी बियर फूफा लाएंगे, इसीलिए मैं इसको लाया हूँ। बाय।
तो बच्चों के मनपसंद की कोई चीज़ आ जाए तो वो बहुत ही खुश हो जाते हैं और ये भी बहुत खुश थे उसके आने से। तो छोटे बच्चे होते ही ऐसे हैं, उनके साथ सबका मन लगा रहता है। तो फिर मैंने चावल थोड़ा सा जो बचा था उसको साफ़ किया और मैं चली गई थी चाय बनाने। चाय पीने के बाद हम लोग आ गए थे छत पे और पीहू भी देखिए मेरे साथ साथ मतलब एक मिनट के लिए छोड़ नहीं रही थी। सुबह से ही बोल रही थी बुआ कब पानी देंगी, कब पानी देंगी, क्योंकि सुबह भी मैं आई थी तो दो तीन प्लांट में मैंने पानी दिया था। तो सुबह टाइम थोड़ा सा कम मिलता है और धूप हो जाती है, तो धूप होने के बाद पौधों में पानी नहीं दिया जाता है, तो फिर मैं शाम को ही ज़्यादा पानी देती हूँ। उसके बाद मैं आ गई थी किचन में और किचन में यहाँ पे देखिए मलाई मैंने कई दिन से रखा था, तो आज बनाना था इसका घी। तो ये वही मलाई है जो डेली का डेली दूध से हम निकाल के रखते हैं, तो उसी का मैं घी बना रही हूँ। और मैं घी बहुत ही सिंपल तरीके से बनाती हूँ। देखिए यहाँ पे जो मथनी लकड़ी वाली आती है, मैं कोई भी हैंड ब्लेंडर या मिक्सर जार किसी भी चीज़ का इस्तेमाल मैं कभी भी मैंने आज तक नहीं किया है। मैं हमेशा से इसी मथनी से ही घी निकालती हूँ और बहुत ही आराम से बहुत ही ईज़िली निकल जाता है। आप देख रहे हैं मैंने कट कहीं भी नहीं किया है और बस दो या तीन मिनट इस तरह से बस मथनी चलाई है और ये छूट गया है। तो बहुत ही आसानी से छूट जाता है, ऐसा नहीं है कि हैंड ब्लेंडर या मिक्सर में हम करेंगे तभी होगा। और ऐसे मुझे ज़्यादा आसान लगता है क्योंकि उसमें मिक्सर वगैरह सब में ये लग जाता है तो फिर उसे साफ़ करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा उसमें मुझे झंझट लगती है और ये मुझे ज़्यादा आसान लगता है। तो यहाँ पे देखिए मक्खन पूरा निकल गया, ऊपर आ गया है। तो अब मैं इसे कढ़ाई में निकाल के और अभी रख दूँगी गैस पे होने के लिए, तो घी बन जाएगा कुछ ही टाइम में। तो मेरे लिए तो ये बहुत ही मैं फ्रिज में रखती हूँ और जब इस तरह से जिस दिन मलाई मक्खन निकालना होता है उस दिन दो से तीन घंटे पहले ही निकाल के ऐसे बाहर रख देती हूँ और फिर सिर्फ चार या पाँच मिनट मथनी से ऐसे चलाती हूँ और ये पूरा मक्खन बाहर निकल जाता है। बहुत ही आसान है इसको करना, कोई ज़रूरी नहीं है कि हैंड ब्लेंडर या मिक्सर जार में ही मलाई से घी निकाला जाए। तो कुछ लोग इसे सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा कठिन है तो वो मलाई रखते ही नहीं है, या कुछ housewife ऐसी भी हैं जो दूध से मलाई नहीं निकालती हैं। तो देखिए मलाई निकालने से एक चीज़ हो जाता है कि हमें घर का घी मिल जाता है, तो घर पे मैं भी कभी भी मैं घी खरीदती नहीं हूँ खाने के लिए, हमेशा यही घर का ही घी इस्तेमाल होता है। पहले तो हमारे यहाँ ये घर का दूध भी था, भैंस थी, लेकिन अभी कुछ सालों से नहीं है, दूध खरीद के ही आता है, तो मैं इसी तरह से घी बना लेती हूँ। मैंने यहाँ पे रख दिया है।
कढ़ाई में। और ये नॉन स्टिक कढ़ाई में रखने से एक फ़ायदा होता है कि ये चिपकता नहीं है, और एल्यूमिनियम में थोड़ा सा ये चिपकता है, लगातार चलाना होता है, थोड़ी सी दिक्कत होती है। फिर मैं आ गई थी यहाँ पे रोटी बनाने। तो सबसे पहले मैं रोटी ही बना रही हूँ क्योंकि तन्मय को और पीहू को थोड़ी सी भूख लग रही थी, तो मैंने सोचा रोटी पहले बना लूँ। उन लोग को ऑमलेट से रोटी खानी थी, तो मैंने आधी रोटी बना ली थी। उसके बाद फिर मैंने सब्जी बनाई। तो यहाँ पे आधा रोटी बनाने के बाद आटे को मैं वैसे ही ढक के रख दे रही हूँ, ये मैं बाद में बनाऊँगी, तो पहले सब्जी बना लेती हूँ। तो बच्चों का क्या है, कभी भी भूख लग जाती है तो उनके लिए रेडी रखना, और जब भूख लगी होती है तभी वो खाना अच्छे से खा पाते हैं। रोटी बनाने के बाद मैंने इधर कढ़ाई रख दिया था, तो मैं बना रही हूँ यहाँ पे नेनुआ की सब्ज़ी। बहुत ही सिंपल सब्ज़ी है, सादी सब्ज़ी है। तो सिर्फ तेल डाला, उसमें लहसुन, हरी मिर्च और यहाँ पे मैं प्याज डाल रही हूँ। तो इसकी सब्ज़ी बहुत ही सिंपल तरीके से बनती है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा आलू लिया है, नेनुआ यहाँ पे मैं कट कर रही हूँ। तो ये मैं प्याज डालने के बाद ही ऐसे धो के छील के रखी रहती हूँ, फिर मैं सब्ज़ी बनाते बनाते ही इसको कट कर लेती हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से इसकी सब्ज़ी बनती है। इसको नहीं दिए हो?
दिए तो हैं।
नहीं छोड़ तो दिया था, झूठ बोल रहा है। झूठ बोले
दो।
नहीं
दो।
नहीं तो दूध एक और। अरे अच्छा अच्छा।
तो यहाँ पे नेनुआ और आलू मैंने डाल दिया था, और मसाले में मैं कुछ भी नहीं डालूँगी, सिर्फ हल्दी और नमक, यही दो चीज़ मैं डालती हूँ। तो यहाँ पे तन्मय और पीहू दोनों अपने में लड़ाई कर रहे थे, और तन्मय का भी मन लगा है पीहू के आने से, वो भी अकेले रहता है तो कोई भी आ जाता है तो उसको बहुत ही अच्छा लगता है। तो दोनों ऐसे ही खेल रहे थे, आपस में झगड़ा लड़ाई कर रहे थे, खूब मस्ती कर रहे थे। तो यहाँ पे देखिए सब्जी बन गई है, और उधर बर्तन भी काफ़ी हो गया था क्योंकि अभी मंजू आंटी इस समय गेहूँ का काम चल रहा है तो बर्तन वगैरह एक ही बार धोने आती हैं। तो फिर मैंने बर्तन भी धो लिया, उधर घी भी हो गया है। और अब मैं आ गई हूँ किचन को समेटने, क्योंकि खाना सब लोग खा चुके हैं, सिर्फ पापा नहीं खाए हैं, तो उनको खाना मैंने अभी रख दिया है। वो अभी घर पे थे नहीं, कहीं गए हैं, तो जब आएंगे तो खाएंगे। तो ये सब काम मैं अभी निपटा ले रही हूँ। तो घी को मैंने देखिए यहाँ पे छान लिया है। तो इसी तरह मैं स्टील के डब्बे में ही स्टोर करके घी रखती हूँ और थोड़ा-थोड़ा निकाल के दूसरे डब्बे में रखती जाती हूँ खाने के लिए, जो डेली इस्तेमाल होता है। और ये साफ़ रहता है तो पूजा के लिए भी काम आ जाता है। फिर मैं यहाँ पे क्लीनिंग करने लगी थी किचन की।
तो इसी तरह से शाम से लेके पूरी रात, मतलब रात के दस बजे तक ऐसे ही काम होते रहते हैं। शाम को तीन बजे चार बजे ही मैं लग जाती हूँ। तो शाम से तो जो ऐसे काम होते हैं जो डेली रूटीन में नहीं होते हैं, तो रोज़ कोई दूसरा दूसरा काम रहता है, उसी को मैं निपटाती रहती हूँ, ताकि जो है अगले दिन के लिए या दिन भर के लिए हमें थोड़ी सी आसानी रहे इन सब कामों को। जैसे मलाई है, चावल है, कभी मसाला हुआ, कभी कुछ और हुआ, दाल हुआ, तो इन सब के लिए दिन में, दोपहर में या शाम का टाइम सबसे अच्छा रहता है इन सब कामों को करने के लिए। तो फिर रात को या सुबह में थोड़ी सी आसानी होती है कुकिंग में भी और काम में भी हल्का रहता है कि इकट्ठे बहुत ज़्यादा काम नहीं रहता है या घबराने वाली बात नहीं होती है कि मुझे इतना काम करना है, इतना काम करना है। तो बस मैं यहाँ पे देखिए सफाई मैंने कर ली है, सारा किचन क्लीन हो गया है, बस बच्चों को दूध देना बाकी रह गया है और पापा आएंगे तो फिर पापा को खाना देना रहेगा। तो इसी तरह से डेली मैं काम करती रहती हूँ और इसी तरह से आसानी भी रहती है। घर गृहस्थी का, खेती बाड़ी का भी काम है तो मंजू आंटी तो काम करती ही हैं, लेकिन फिर भी हमें लगना पड़ता है। मुझे भी कुछ करना, ऐसा नहीं है कि सब कुछ उन्हीं के भरोसे छोड़ दूँ, मुझे भी ये सब काम थोड़े बहुत करने पड़ते हैं। और यहाँ पे सब्जी कुछ आई थी तो यहाँ पे देखिए मिर्च वगैरह ये सब मैं तोड़ के रख ले रही हूँ। तो टाइम अभी बचा था काफ़ी, तो ये सब भी काम निपट जाते हैं अगर टाइमली हम काम करते हैं तो। तो देखिए सारा काम अब ख़त्म हो गया है, किचन भी क्लीन हो गई है और मेरा सारा काम जो मैंने दिन भर, मतलब सुबह ही मैं सोच लेती हूँ कि आज मुझे कौन-कौन से काम दिन भर में निपटाने हैं।
एवरीवन, तो देखिए सारा काम हो चुका है रात का और अभी टाइम हो रहा है नौ बीस हो रहा है। तो सारा काम मैंने फिनिश कर लिया है, बस दूध देना सबको बाकी है, अभी दूध कोई नहीं पिया है और पापा नहीं आए हैं तो उन्होंने अभी खाना नहीं खाया है, तो वो आएंगे तो उनको खाना दूंगी और सबको दूध एक साथ ही, और सारे काम हो चुके हैं। तो वो बाल में ऑयलिंग करनी थी, आज सैटरडे था, कल बाल धुलना भी था, लेकिन लाइट अभी कटी हुई है। देखते हैं अगर पंद्रह बीस मिनट में आ जाएगी लाइट तब तो ऑयलिंग करूँगी, नहीं तो फिर कल धोने से एक घंटे पहले ही। तो मिल लीजिए, देखिए मेरे घर कोई आया है, ये देखिए। बोलो।
हाय एवरीवन,
कैसे हैं आप सब?
कैसे हैं आप सब?
नाम बताओ अपना।
पीहू सिंह राजपूत।
हम्म, किसके घर आई हो?
बुआ के घर।
<laughs> तो रहना है कि जाना है?
आ, रहना है।
अच्छा लग रहा है यहाँ पे?
हाँ।
तो ये मेरे छोटे भाई की लड़की है, कल ही आई थी। तो दो दिन की छुट्टी थी। आज वैसे सैटरडे को था स्कूल, लेकिन इसका मन लग गया। मैंने तो सोचा नहीं रुकेगी शायद, अभी बहुत छोटी है, लेकिन रुक गई। तो अब कल संडे है, कल शाम को जाएगी। तो इसके घर आने से थोड़ा सा बहुत ही अच्छा लग रहा है, सब लोग इसी में व्यस्त हैं और ये भी सबके पीछे पीछे घूम रही है।
बुआ
हाँ
टेडी बियर को टेडी बियर को।
तो चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।